आज के इस अत्याधुनिक दौर में जहां हर चीज़ हम बैठे बैठे करना चाहते हैं और इसके लिए सबसे ज़्यादा उपयोग में हम मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, किंतु आज के इस दौर में भारत संचार निगम लिमिटेड यानी बीएसएनएल अपनी अंतिम सांसें गिन रहा है। जी हाँ, बडनेरा शहर के बीएसएनएल कार्यालय पर जब आप पहुंचेंगे तो यहां पर बीएसएनएल की इतनी बड़ी इमारत में आपको एक भी कर्मचारी नज़र नहीं आएगा। केवल एक सुरक्षा रक्षक के भरोसे इतना बड़ा बीएसएनएल कार्यालय चल रहा है। आपको बता दें कि बडनेरा के बीएसएनएल कार्यालय की विशाल इमारत को देखकर ये प्रतीत होता है कि बीएसएनएल जिस प्रकार से अपने ग्राहकों को आश्वासन दे रहा है, उतनी ही बद से बदतर हालात उसके अंदरूनी होते जा रहे हैं। बीएसएनएल के मुख्य इमारत के पीछे एक बड़ी सी बिल्डिंग और बनी है, जहां पर कर्मचारियों के निवास के लिए उसमें फ्लैट सिस्टम निकाले गए थे, लेकिन आज के इस दौर में इस संपूर्ण इमारत में एक भी स्थायी कर्मचारी यहां पर निवास नहीं कर रहा है। ये संपूर्ण बिल्डिंग दिन ब दिन खस्ता हाल होती जा रही है। वैसी ही तस्वीर बडनेरा बीएसएनएल के मुख्य कार्यालय की भी हो रही है। अंदरूनी भाग में बीएसएनएल के पांच विभिन्न विभिन्न भाग है, लेकिन इन सभी भागों में कोई भी अधिकारी कर्मचारी काम करने वाला नहीं है। राम भरोसे ही बडनेरा का बीएसएनएल कार्यालय चल रहा है। सुबह और शाम बारह-बारह घंटों के अंतराल पर दो सुरक्षा रक्षक केवल यहां पर तैनात रहते हैं। बडनेरा शहर में लैंडलाइन कनेक्शन के साढ़े तीन सौ के आसपास उपभोक्ता है और इन उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए उनकी शिकायत का समाधान करने हेतु बडनेरा के बीएसएनएल कार्यालय में कोई भी स्थायी कर्मचारी नहीं है। सुरक्षा रक्षक इन शिकायतकर्ताओं को नोंद करने के बाद में तीन से पाँच या पाँच से सात दिनों के बाद में बडनेरा शहर के बीएसएनएल ग्राहकों की सेवा का कुछ हल निकल पाता है। दूसरी तस्वीर आज के मोबाइल के दौर में, जहां हर किसी के पास में अपने मोबाइल में दो प्रकार के सिम होते हैं। यदि आपको बीएसएनएल का सिम लेना है तो आप जब बीएसएनएल कार्यालय पहुंचते हैं तो यहां पर बीएसएनएल कार्यालय में मोबाइल का रिचार्ज या मोबाइल का नया सिम कार्ड बेचने वाला भी नहीं है। एक दिन के अंतराल के बाद में वो कर्मचारी यहाँ पर रहता है और तभी आपका मोबाइल रिचार्ज हो पाएगा या आपको नया सिम कार्ड मिल पाएगा। अत्यंत दयनीय दौर के हालात में बीएसएनएल अपनी अंतिम सांसें गिनता हुआ नजर आ रहा है। अब देखना यह है कि इन अंतिम सांसों के बीच में आखिर बीएसएनएल अपने आप को कब तक बचाए रखता है। Vidarbha News के लिए शोएब खान की यह रिपोर्ट।